मुखब एक शार आये महिलवानी है और नसर बढ़े अच्छे शाय है पयाब अंसानीया के यादा करन अच्छे करो, महबब खैलाओ, महबब गवान करो नफ्रतों का सफ़र एक कदम दो कदम हम भी ठख जाएंगे तुम भी ठख जाओगे तो क्यों नहीं हम आपस में इसलिए एक दूसरे को से आगे जाने की कोशिश करें कि मुहबत में कौन कितना आगे जा सकता है वफादारी किसे होनी चाहिए वफादारी अक्रे मुल्क किसे होनी चाहिए जलता कूरजे चांद सितारी सबका मालिक अल्लह है कि वो जो शंसो कमर से मुलक को जुबनू समझते है लओ धिंदी समझते है नुबू उर्दू समझते है ईसे वो कहते ह हैं दू-मसल्मास से तिससाइफ उसे रह rozm Tторов स्पष वादूotta वा हा यह यह तब हम यह वादावं के नमभी सताय तो गरे एक बेवापा कि नम भी सताए होवे तुने धोका वफा की लाग में खाए होवे तुने अंग्रेटी में एक कहवत है Court of Honesty Among Us Trish Honesty यदि दस्त चोर चूरी का भी जंदा करते हैं लेकिन चूरी किया हुआ समाह इमानजारी से अपने में बटवारा नहीं करते हैं तो वो धर्दा भी नहीं कर सकता है इमानोसा के बिना ये संसार नहीं चौश सकता है क्या NRC है ये हम नहीं जानते क्या NRC है ये हम नहीं जानते और CAA को ही हम नहीं मानते और जिसकी भुनियाद नफरत पे हो दोस्तो वो ऐसे चानून को हम नहीं मानते हैं मेरे बुजर्गों दोस्तों खुदा चाला जो इस पूरे संसार इस सिरिष्टी की संसार की सिरिष्टी करने वाला है इसका मालब है, खालब है, परवर्डिगार आलम है उसने सारे इनसानों को बनाया है और सारे इनसान पो एक ही माँ और एक ही बाप से निकाला है वो ये चाहता है कि सब इनसान दुनिया में भाई भाई की तरह बन कर रहे और उसकी अबारत करते रहे उसकी बंदेगी अफ्यार करें, उससे मांगें, उससे कहें उसके सामने एक बंदे फ़कीर बन कर आजिजी करते हुए हिदायत की तलब करें, कि ऐए मालक, ऐए खालब, ऐए परवर्दिगार आलम ऐए सारी दुनिया के निजाम को सजाने और बसाने वाले हमें अपना सच्चा बन्दा बन कर दुन्या में जिन्दगी मुजारने के तौफीख अच्चा बन्दा यानि जो कभी किसी गलत के सामने छुपता नहीं किसी गलत को कुबूल करता नहीं किसी नफरत को पहलाता नहीं और ना नखरत को फैले देने में वो खामोश बैटता है बलके उसके दिल के अंदर जो एक इंसानियत चाहने वाले एक जमीर होता है वो उसे जिंजोडता है कहता है के उठो आवाज बुरंद करो और जो इंसानों की शकलों में शेटान बनकर लोगों के दर्मियान समधायों के दर्मियान मुक्तलिफ मजाहिब के मानने वाले लोगों के दर्मियान फर्वक अदा करते हैं भेद्भाव करते हैं नफरत के जरिये से उनके दर्मियान दिवाले उठाने का काम करते हैं तो जो लोग अल्लाह के नेक बंदे ईश्वर के सच्चे भाग मानवता से प्रेम रखने वाले देश प्रेमी होते हैं वो अपने दायद को समझते हुए उठते हैं और महबत का चिराह रोशन करते चले जाए हैं आज की ये महफिल उसी सी एक कड़ी है के हमारे मुल्ग में बल्के पुरी दुनिया में नफरतों का इतना बोल बाला है के घर घर में नफरत, मौले मौले में नफरत, परिवार के अंदर नफरत, संधायों के दर्मियान नफरत, सूबे में नफरत, मुल्भू में नफरत, पुरी दुनिया में नफरत जिसको पैदा किया गया था शायर ने कहा है कि दर्द ये दिल के वास्टे पैदा किया इनसान को वरना ताएक के लिए कमने थे यादा कर्म अच्छे करो महबत प्हेलाओ महबत को आम करो नफरते इतनी प्हेल कुपी हैं दुनिया में कि महबत वाले किदर पदर रखें जगा नज़र नहीं आगा अज हमारे देश के महौल क्या होता चला जा रहा इसलिए जो भी देश क्रेमी है उसका ये फरीजा है उसका दायत हुए है कि वो अपने अपने अलाकों में ऐसे लोगों को साथ लेकर हर समुदाई के लोगों को साथ लेकर काली करम करे युजनाई चलाए आवाज उठाए और जो नफरत की आग फैल चुकी है उस पे महबत के फूलों की बारिश के जरीए से उस आग को खतम करते इसी में हमारी देश की तरफ़ी है उनन्नी है और हमारे देश की आंतरिक ताफ़त और पुवत है हम इस मौके पर अपनी बात को मुखतसर करते हुए पेगाम को कंक्लूड करते है कि इस प्रोग्राम और इस कवी सम्मेलन का मुखस्द यही है कि इस खानका से और इस शहर से आप जैसे लोगों के दर्मियान से यह पेगाम जाए कि हम महबत चाहने वाले हैं महबत करने वाले हैं महबत को पसंद करते हैं और महबत ही को पहलाना चाहते हैं उपर वाला हमें शक्ती दे ताकत दे पुवर के हम इंसानियत की खातिर पूरे देश भर में और दुनिया भर में पेगाम पहुंचाने के लायब बन सके आप सब का तहे दिल से मैं शुक्र गजार हूँ इस मंच का दिर्मान में भी यहाँ फक्र आलम सहथ के दादा जी ने उसकी नीव डालने में बहुत बली अपनी भूम का निवाई थी नवासी के दंगे में यह पूरा सहर जल रहा था एक भी आगली कोई घर से बाहर में निकर रहा था उसमें एक सुफी सल्थ हमारे आए होए थे उन्होंने कहा में दिन्जे सिंग्जी आप एक फटा सा प्रोग्राम कराओ और कोशीन के दो उसमें सनी मजहब के दो एक मज़ पर आए है मैंने आके निवेदन किया आजू की मिन्नत की जोने करने बेदू जाओंगा चलो मुझे भी दुना लग रहा है यह कैसा क्यों हो रहा है और साहस सर्फे अर्लब सहाब ने उस मंज़ पर जाके एक संदेश दिया कहम हिंदो मुस्लिम सिक्ष इसाई सभी एक नजभ के लोग है और यह दंग्या फैनाने वाले लोग है यह इनका एक अलब ही वो है इसकी इनके कहने पर हम लोग न आवे और अपने काम में लगे भीतर में खुद के ना रहा है यह एक साहर कर दंगा हुआ है और उस दंगे के समय में साहथ सबसे आज़म साहथ में अपना गलवन नियुक्त में इंदू बुतंची इंदू गले में जाला था और लाग्यट में चागर सबसे आफ़े में लाया था और ये तस्विर जब उत्रे दिन अख्वार में थभी अपने आप अपने आप दंगर सब्सक्राइब अभी तक सब लोगों ने देखा कि ने केमर हिंदुस्तान सारे संसार में उद्रबाद बहुत तेजी से बाह रहा है नफ्रत की आज हर जगे फैगी हुई है इंसानी बातों के बाद जू भी इंसानियत इंसानियत होती है बहुत छोटा सा एक उधारन बिना वक्त जाया करते हुए देते हुए अपनी बात मैं समाब करूगा अंग्रेजी में एक कावत है कोर्ड ऑफ ओनेश्टी एमंगश्टी जोनेश्टी अमूमी तोर पर आज इस मुल्क में खामकाहों से ये रिवायत खतम होती जा रही है कि लोग खामकाहों में और ऐसी जगहों में आकर के अपनी जो है धरूरतों को अपनी हाज़तों को और यहां तक के इंसानी पेगामाद को लोग आकर के सीखें और देखें आपके आज जरूरत इस बात की है कि मुल्क की जितनी खामकाह हैं उनको इस खामकाह के नक्ष्ट क वफादारी किसे होनी चाहिए, वफादारी अपने मुल्क से होनी चाहिए, वफादारी किसे होनी चाहिए, अपने माबाप से होनी चाहिए, अपने खांदान से होनी चाहिए, अपने उस्ताद से होनी चाहिए, अपनी जगा से होनी चाहिए, यह वफादारी की अहमेत है यहा आने में ये घलत फिह मी हो जाए कि ये जकात नहीं देता है, उसाही पे जकात है, उसाही में निसाब है, तो मथख्व में आया है कि आप जकात को दिखा कर दीजिए ताकि गलत फिह मी दूर हो जाए। पुरान में आया और वो इला सभी लिरब्ब का बिल्हिक्मति वल्मुविदत इल्हसा और दूसरा आया है मिल्हा खलक्राकुम मुफिया रुमीदुकुम मुमिन्हा उफ्रिजुकुम तावत अफ्रा नमासे रसूल हज़ते माम हुसेल अलिह सलम ने यजीज से परमाया उस हिंदुस्तान का नाम मेरे हुसे ने लिया उस हिंदुस्तान का कोई मुमाई का लाल बाल बाल का नहीं कर सकता है जलता हुर जे चांद सितारे सबका मालिक अल्ला है बेशक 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 आपकी दवाएं मिल नहीं है आपकी दवाएं मिल नहीं है देखिए शंकर के पास कुछ नहीं है पुछ नहीं है शंकर के पास लेकिन एक यहीं इक शरकार की नाद सभाइब पर जाएं पड़ पड़ता है अनका कित्या दिलता है तू रजे चाहां के सिर्टारी सफ़गारी के अलगा है और प्राइक हैं ऑनkin है तूम भी ठक जाओंगी तूम भी ठक जाओगे तो क्यों औहम हम आपस में इसलिए एक दूसरे को से आगे जाने की कोशिशन करें कि मुहबत में कौन कितना आगे जा सकता है। इसका मुकाबला करें। अपरतों का मुकाबला करके इंसानियत को खरूप नहीं दिया जा सकता है। रुके भी कोई लागे। अगलना अलेगे। रुके भी कोई लाग अगर ना कुपढ़े। सकार की हम शाम सहर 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 ना कुपढ़े। का तूटने नहीं देंगे। सिलसला मुहाबत का तूटने नहीं देंगे। और ये तो अपनी फुंजी है लूटने नहीं देंगे। करने आधि आओ के इतहावी, टारीफ और रखन तलวार की जादा असरदा म है। कलम्द रिस्तों की कद्र आज तक जो जे नहीं सके हरा yaş hun रिस्ता मैं उसके साथ निभाता ही रहा हूँ वो जो शमसो कमर से मुलक को जुबनों समझते हैं नवो हिंदी समझते है नवो उदू समझते हैं जिसे वो कहते हैं हिंदू-मुसलमा सिक्षित हिसाई उसे हम सर्जमीने हिंद्धी खुश्बू समझते हैं वाह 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 कैसे सकने इधा लिखाकर बच्चे भाला करती है चावल की हाडी में अम्मा चाद वाला करती है कैसे में सकने पालमी की पित्यापती मीरा वह थाशा है पालमी की पित्यापती मीरा आये दित्गुल सीमी खुआजा के संग खुसरों खेले खेले मिया नजी ऐसी ओली की तासी ऐसी ओली की तासी बादा के संग भुश्रों खेले खेले मियां नजीर ऐसी हो ली की ताजीर जफर बहादुर महल में खेले थिल में घंड यवी अपनी कुटिया में मस्ती से खेले रन कभी रहसी हो ली की ताजीर गजल से रिश्टा है जाने कम से गजल को पढ़ी ते है हम मतर से गजल से रिश्टा है जाने कम से गजल को पढ़ते है हम मतर से गजल को सुनके जल सलापा जो बन मतर के आओ तो हम भी आओ लेखा ता दिल की तखत पे उल्पत की तासता लेखा ता दिल की तखत पे उल्पत की तासता आखिर किसी के गंबी मिटाई हो वे तो रहे तुम कुछ नहीं हो प्यार की जागीर के बगए तुम कुछ नहीं हो प्यार की जागीर के बगए तुम कुछ नहीं हो प्यार की जागीर के बगए जैसे वो आई ना कोई तस्वीर के वाँ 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 रफी पढ़िए इसका नहीं हो प्यादा कोई गं समालता है मुझे रफीको हिज्र का मौसम समालता है मुझे किसी की याद कोई गं समालता है मुझे रफीको हिज्र का मौसम समालता है दुझे यजीदियों की ये कोशिश के सर भुकाओं मैं मगर हुसाइन का पच्चंच हमालता है मुझे यजीद एजट शराफत जहां से निहां हो रही है शराफत जहां से निहां हो रही है अच्चलो मिलके पढ़ले ये शराफत जहां से बुझे च्चलो मिलके पढ़ले नमाज मुहाबते नदी की धार से सरसों के फुल से रिष्टा है गहरा और भी मेरा भबूल से रिष्टा जो राम कृष्ण से गौतम से है जो नानक से वही हमारा है प्यारे रसूल से है वहवा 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 भिदाबाद भिदाबाद यह का मुहें यो बताना पड़ा एक रोशन दिये को पुल्हाना पड़ा यह तो यह तो गया भी भी लिखे दिए के चीज़ लिए ये एक शेद मैंने विवी लिए तलखी ए जी से जित्री की तलखी से तलखी ए जी से गुरुर के न बन लची को जचेड़ को सारस कमद्बे लुझे काववा एक बात मैं कहते हैं एक बार काइख कीजेगा अपने जिस सबसेताहिं समेर्थन कर रहे हैं ताळियों से जो मैं बात को हूँ हमने कह ही अच्छन केYE काहवा शरीइट का दरवाथा ह हिंस्ता की कि अच्छी बात यह मैं कहने जा रहा हूं कि गुंबदे खजरा में आताय दो जहां जहां आराम फोर्मा रहे हैं उनका कड्मे मुबारत हिंदुस्तान की तरफ है कि थंकी से तेरे मैं तो कभी डर नहीं सकता जीता रहूंगा दोस्तो भारत में शाम से जीता रहूंगा दोस्तो भारत में शाम से शेल मुलादा पर्मा कि क्या इनारसी है यह हम नहीं जानते और सी एए को भी हम नहीं मानते और जिसकी बुनियाद नफरत पे हो दोश्तों वैसे कानून को हम नहीं मानते हैं शेर मुलाइज़ा फर्माएं कि मुसल्मा हूँ खुदा पर हर भड़ी इमान रखता हूँ हमेशा फिर्म भारत के लिए सम्मान रखता हूँ ये दुनिया आज की तो अबाबब पसंद है हम अहले दिल हैं हमको मुहफ़त पसंद है और जालिम जालिम को मेरे अज्म की इतनी खबर रहे मेरे बदन की सुर्खी शहादत पसंद है अब ने क्या बना के खोड़ दिया किसी का सहरा किसी के वदन में जोड़ दिया जोड़ दिनको जुकाना है कहां जल रखता है आईए मुवार्बाद पेश करते हुए आपकी शाइरी अरुट परें जनाबें अब्दुल्ला बखाज उनसे घुजारिश करता हुए और तश्रीफ लाएं और और उन दिनों बहुत बीमार बीमार से रहे हैं हम लोग जाहुते हैं चूंकि हम लोग उनके साथ अफसर जावेल अब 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 यह जो ज़स्वात होते हैं वो इसी तरह की बात होती है तो मैं वो पीरे वी उवर नहीं है अब सर्थ नाजिक साथ यह मसला पैता होता है कि हरीज़ी हो सकता है यह जो बनाम नहीं है अच्छानक क्यों कहा आप जाड़गण से तसक्राएं वो शायर आए यह शायर बोल नहा है कि बचाओ अस्मान साहब और दीगर दमाम मौजजजी आपाल करते रहें